Hello friends, welcome to Meridian Overseas. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लगाने हैं आपके स्टूडेंट वीज़ा में या टूरिस्ट वीज़ा अगर आप अप्लाई कर रहे हैं यूके का, और कितना टाइम आपको लगता है कि आपका वीज़ा आपको मिल जाए और क्या उसकी प्रोसेस रहती है, उसके बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि फ्रेंड्स, अगर आप स्टूडेंट वीज़ा के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको आपके सारे डॉक्यूमेंट्स अप्लाई करने हैं, जिसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। अगर आपके पास ऑफर लेटर आ गया है यूनिवर्सिटी से तो ऑफर लेटर आपका लगेगा और साथ के अंदर आपका कैश लेटर यानी confirmation of acceptance of studies. Cash letter आपको कैसे मिलता है फ्रेंड्स, उसकी एक पूरी प्रोसेस है। कैश लेटर के लिए आपको अगर यूनिवर्सिटी रिक्वायर करती है तो आपको इंटरव्यू क्लियर करना होता है और जो मिनिमम फंड्स रिक्वायर्ड होते हैं यूनिवर्सिटी का, यानी इनिशियल डिपॉजिट जो रिक्वायर्ड होता है वो आपको पे करना होता है और उसके बाद में आपको कैश लेटर मिलता है यूनिवर्सिटी से, जिसके अंदर एक कोड होता है, वो वो कोड जो होता है वो यूकेवीआई आपको देती है और यूकेवीआई ही से ही वो आपको कोड मिलेगा। यूकेवीआई वो कैश लेटर का कोड यूनिवर्सिटी को देती है और फिर यूनिवर्सिटी वो लेटर आपको भेजती है। तो कैश लेटर आपका लगाना मैंडेटरी है। साथ ही के अंदर आपको आपके फंड शो करने हैं, यानी फाइनेंशियल पार्ट जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट है। फाइनेंशियल पार्ट आपको बिल्कुल मिस नहीं करना है। उसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो एक तो आपकी जो टोटल ट्यूशन फीस है प्लस लिविंग एक्सपेंसेस, इसका जो टोटल बन रहा है, यानी फॉर एग्जांपल अगर आपकी बारह लाख रुपए फीस है और आपका जो शो मनी है लंदन और आउटसाइड लंदन दोनों की अलग अलग होती है, तो अगर आप आउटसाइड लंदन जा रहे हैं तो करीबन दस लाख पचास हज़ार रुपये है, तो बारह प्लस दस पॉइंट पचास यानी कि करीब करीब आपका बाईस पॉइंट पचास लाख रुपए जो है वो टोटल होना चाहिए। उसमें से जो आपने फीस यूनिवर्सिटी में पे कर दी है वो सेपरेट है और बाकी जो फीस है रिमेनिंग वो आपको आपके अकाउंट के अंदर शो करनी है मिनिमम 28 डेज़ के लिए। उसके अंदर आपको आपका बैंक स्टेटमेंट शो करना है और बैंक लेटर लगाना बहुत इंपॉर्टेंट है। बैंक लेटर आपको बैंक से ही मिलता है, बहुत इंडिया में उसका यूज़ नहीं होता है, लेकिन अगर आप यूके वीज़ा के लिए या किसी भी वीज़ा के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो बैंक लेटर लगाना आपके लिए मैंडेटरी होता है। उसके अंदर बैंक आपको एक लेटर पे लिख के देता है कि ये अकाउंट इनका है और ये तब से ऑपरेशनल है, इसके अंदर जो फंड्स हैं वो इतने दिनों से होल्ड हैं और वो पिछले अट्ठाईस दिन से ज़्यादा पुराने हैं। तो ये पूरी चीज़ जो है बैंक आपको लिख के देता है। इसकी कॉपी आप हमारे काउंसलर से ले सकते हैं, वहाँ पे आपको इसकी कॉपी मिल जाएगी कैसा बैंक लेटर आपको लगाना मैंडेटरी है। तो फाइनेंशियल और ये कैश लेटर ये इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है। इसके अलावा काफ़ी सारे डॉक्यूमेंट्स हैं, जैसे आपकी स्टेटमेंट ऑफ पर्पस हो गई, आपका पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट हो गया, वो फिर ऑप्शनल डॉक्यूमेंट्स है जो आप चाहें तो लगा सकते हैं, नहीं चाहें तो भी आपका वीज़ा आ जाता है। इसके अलावा जो टाइम ड्यूरेशन की बात है फ्रेंड्स, वो 24 आवर्स में भी आपका वीज़ा आता है, 5 डेज़ में भी आता है और 15 डेज़ में भी आता है। 24 आवर्स के अंदर जो वीज़ा आता है उसके लिए आपको सुपर प्रायोरिटी सर्विसेज ऑप्ट करनी होती है, जिसके अंदर 85,000 के आसपास आपकी कॉस्ट लगती है और अगर आप प्रायोरिटी सर्विसेज यानी फाइव डेज में आपको वीज़ा डिसीजन चाहिए तो उसके लिए आपका थर्टी फाइव थाउजेंड के अप्रॉक्स एडिशनल एक्सपेंसेस आपके लग जाते हैं। और बाकी जो जनरल वीज़ा कैटेगरी है उसके अंदर मिनिमम फिफ्टीन डेज में आपका जो डिसीजन है वो फिफ्टीन डेज लगते हैं, उससे ऊपर बीस दिन भी लग सकते हैं, बाईस दिन भी लग सकते हैं, पच्चीस दिन भी लग सकते हैं। तो ये तीन कैटेगरीज हैं यूकेवीआई की जिसके अंदर आप वीज़ा सबमिट कर सकते हैं। अगर आप टूरिस्ट वीज़ा के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो स्टूडेंट वीज़ा के रिलेटेड आपके कोई भी डॉक्यूमेंट्स नहीं लगेंगे, लेकिन आपका पर्पज़ आपको क्लियर करना होगा, जिसके अंदर आपको कवरिंग लेटर एक लगाना है जिसके अंदर आपको बताना है कि क्यों आप यूके जाना चाहते हैं, क्या आपका पर्पज़ है। साथ में आपका जो फाइनेंशियल बैकअप है वो भी आपको शो करना होता है। फाइनेंशियल बैकअप में एक तो आपका बैंक स्टेटमेंट, बैंक लेटर आ गया, आपकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो किसी भी वैल्यूअर से, यानी जो आर्किटेक्ट होता है, जो ऑथराइज्ड आर्किटेक्ट्स हैं इंडिया के अंदर, उनसे आप वैल्यूएशन करवा सकते हैं अपनी प्रॉपर्टी की। और साथ में सीए से जो है आपका नेटवर्थ सर्टिफिकेट आपको लेना है, और वो सारी डॉक्यूमेंट्स अगर आप कंपाइल करके लगाएंगे तो आपके वीज़ा के हंड्रेड परसेंट चांसेस हैं कि आ जाएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आपको स्टूडेंट वीज़ा में हेल्प चाहिए किसी भी तरीके की तो आप हमारे काउंसलर से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट आप विजिट कर सकते हैं W W dot meridian dot O R G. Live counselling का आप बेनिफिट ले सकते हैं, फ्री काउंसलिंग है। हमारे सारे ऑफिसेज के अंदर आप फेस टू फेस काउंसलिंग ले सकते हैं, जहाँ पे भी आपको नियरेस्ट ऑफिस पड़ता है वहाँ जाके आप फ्री ऑफ कॉस्ट काउंसलिंग ले सकते हैं और अपनी एप्लीकेशन प्रोसेस करवा सकते हैं। साथ ही फ्रेंड्स, ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको आगे मिलती रहे उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। Thank you so much and see you in the next video.